नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel job info medium में। UPSI, RRB Group D, RRB NTPC phase two, UP triple S C, PET, super TET आदि के अपकमिंग एग्ज़ाम को देखते हुए आज से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की एक नई सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ। इस सीरीज़ में बैक ईयर पेपर में आए हुए 5000 क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा। ये सारे क्वेश्चन टॉपिक वाइज होंगे। इसके पहले भाग में biology सब्जेक्ट के पाचन तंत्र के क्वेश्चन को डिस्कशन कर रहा हूँ। यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व उपस्थित है? Number one carbon, number two iron, number three nitrogen, number four oxygen. इसका आंसर है ऑप्शन नंबर फोर यानी कि ऑक्सीजन। सजीव पदार्थ के संयोजन में लगभग 36 तत्व भाग लेते हैं, जिसमें से सर्वाधिक मात्रा में ऑक्सीजन पाया जाता है। जैव तंत्र में संख्या की दृष्टि से सर्वाधिक बहुतायत में कौन सा तत्व पाया जाता है? ऑप्शन नंबर वन है आपका हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर टू है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर थ्री है कार्बन, ऑप्शन नंबर फोर है नाइट्रोजन। और इसका आंसर है ऑप्शन नंबर टू यानी कि ऑक्सीजन। खट्टे स्वाद के लिए कोशिकाएं जिह्वा के किस भाग में होती हैं? ऑप्शन नंबर वन अगले भाग में, ऑप्शन नंबर टू पिछले भाग में, ऑप्शन नंबर थ्री पार्ट्स में, ऑप्शन नंबर फोर मध्य में। और इसका आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड पार्ट्स में। आहार में लवण का मुख्य उपयोग है। नंबर वन जल में भोजन के कणों की विलेयता को बढ़ाना। नंबर दो भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की लघु मात्रा को पैदा करना। ऑप्शन नंबर थर्ड पकाने की प्रक्रिया को सरल बनाना। ऑप्शन नंबर फोर भोजन को स्वादिष्ट बनाना। आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर भोजन को स्वादिष्ट बनाना। हमें जानकारी होनी चाहिए कि हमारे जीभ के अंदर विशेष प्रकार की स्वाद कलिकाएँ पाई जाती हैं, जिनसे हमें विभिन्न प्रकार के स्वादों का अनुभव होता है।
अगला क्वेश्चन है, पशु प्रोटीन को प्रथम श्रेणी का प्रोटीन माना जाता है क्योंकि यह ऑप्शन नंबर वन है आपका अनिवार्य अमीनो एसिड से भरपूर होता है, ऑप्शन नंबर बी बाजार में सस्ता होता है, ऑप्शन नंबर सी सुपाच्य होता है, ऑप्शन नंबर डी खाने में स्वादिष्ट होता है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर वन अनिवार्य अमीनो एसिड से भरपूर होता है। मानव शरीर अमीनो अम्ल का निर्माण स्वयं नहीं कर पाता है, अतः इन्हें भोजन के रूप में लेना होता है। गहरे तले हुए खाद्य पदार्थ कैंसरजनक होते हैं क्योंकि उनमें प्रचुरता होती है। नंबर वन वसा की, नंबर टू हाइड्रोकार्बन की, नंबर थ्री पकाने के तेल की, नंबर फोर निकोटिन की। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन वसा की। वसा। निम्नलिखित में से वह पदार्थ कौन सा है जो चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है? Option number one protein, option number two vitamins, option number three वसा, ऑप्शन नंबर फोर दूध। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन यानी कि प्रोटीन। प्रोटीन आपका नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक पदार्थ है। हमारे शरीर में बीस अमीनो अम्लों के संयोग से बना हुआ है। अमीनो एसिड की आवश्यकता किसके संश्लेषण के लिए होती है? ऑप्शन नंबर वन है आपका lipid, option number two protein, option number three carbohydrate, option number four alkaloid. और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू यानी कि प्रोटीन। जैसा कि हमने आपको भी ऊपर बताया था कि अमीनो अम्ल की सहायता से प्रोटीन का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नाइट्रोजनी आहार क्या है? Option number one carbohydrate, option number two lipid, option number three protein, option number four लवण। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि प्रोटीन। निम्नलिखित में से देह निर्माता किसे कहते हैं? Option number one protein, option number two carbohydrate, option number three vitamin, option number four वसा। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन यानी कि प्रोटीन। प्रोटीन हमारे शरीर का निर्माण करता है क्योंकि यह अमीनो अम्ल से मिलकर बना हुआ है। लाल चने से कौन सा एंजाइम मिलता है? Option number one urease, number two zymase, number three maltase, number four diastase. और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी कि डायस्टेज एंजाइम पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एंजाइम होते हैं। ऑप्शन नंबर वन सूक्ष्मजीव, option number two protein, option number three अकार्बनिक यौगिक, ऑप्शन नंबर फोर फफूंदी। और इसका आंसर है ऑप्शन नंबर दो यानी कि प्रोटीन। एंजाइम एक रूप से प्रोटीन के बने होते हैं और एंजाइम की खोज सर्वप्रथम जर्मन वैज्ञानिक कुहने ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? Option number one isoenzyme, option number two holoenzyme, option number three apoenzyme, option number four उपर्युक्त सभी। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड एपोएंजाइम। एंजाइम के प्रोटीन भाग को एपोएंजाइम कहते हैं। इसकी असक्रियता के आधार पर इसे प्रोएंजाइम या जाइमोजन भी कहा जाता है। मछली एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन है क्योंकि उसमें उपस्थित होते हैं। ऑप्शन नंबर वन आवश्यक amino acid, option number two अनावश्यक अमीनो एसिड, ऑप्शन नंबर थ्री सभी आवश्यक वसी एसिड, ऑप्शन डी इस कोई अमीनो अम्ल नहीं। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन आवश्यक अमीनो एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डायस्टेज एंजाइम का स्रोत है। ऑप्शन नंबर वन लार ग्रंथि, ऑप्शन नंबर टू अमाशय, ऑप्शन नंबर थ्री यकृत, ऑप्शन नंबर फोर अग्नाशय। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन यानी कि लार ग्रंथि। डायस्टेज एंजाइम का स्रोत आपकी लार ग्रंथि है। यह स्टार्च को माल्टोज और फिर डायस्टोज में तोड़ता है। किस एंजाइम की उपस्थिति के कारण एचआईवी अपना आकार अक्सर बदल लेता है? Option number one reverse transcriptase, option number B enterokinase, option number three nucleotides, option number D nucleotide. इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दूध में दूसरा सबसे बड़ा तत्व क्या होता है? ऑप्शन नंबर वन वसा, ऑप्शन नंबर टू खनिज, ऑप्शन नंबर थ्री जल, ऑप्शन नंबर फोर शर्करा। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर शर्करा। दूध में सर्वाधिक मात्रा में जल पाया जाता है, जबकि सेकेंड नंबर पर आपका शर्करा पाई जाती है। और दूध में पाए जाने वाली शर्करा का नाम है आपका लैक्टोज।
पित्त का स्रोत क्या है? ऑप्शन नंबर वन है आपका पित्ताशय, ऑप्शन नंबर टू यकृत, ऑप्शन नंबर थ्री पित्तवाहिनी, ऑप्शन नंबर डी अग्नाशय। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर दो यानी कि यकृत। यकृत हमारा हल्के पीले रंग का क्षारीय पदार्थ है और यह इसका पीएच मान 7.6 से 8.6 के मध्य होता है और इसका निर्माण यकृत के अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया किसमें संश्लेषित होता है? ऑप्शन नंबर वन यकृत, ऑप्शन नंबर बी फेफड़ों में, ऑप्शन नंबर तीन पीलिया, ऑप्शन नंबर फोर गुर्दे। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन यानी कि यकृत में। मानव जठर में प्रोटीन पाचन के लिए उत्तरदायी अनुकूलतम परिवेश है। ऑप्शन नंबर वन क्षारीय, ऑप्शन नंबर दो अम्लीय, ऑप्शन नंबर थ्री उदासीन, ऑप्शन नंबर फोर बेसिक। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर दो यानी कि अम्लीय। लीवर किसका भरपूर स्रोत है? ऑप्शन नंबर वन शर्करा, ऑप्शन नंबर टू खनिज, ऑप्शन नंबर थ्री वसा, ऑप्शन नंबर फोर प्रोटीन। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि वसा। सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं क्योंकि उनमें अधिक मात्रा होती है। नंबर वन शर्करा, नंबर टू जल, number three vitamin, number four enzyme. इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू यानी कि जल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है और रक्त को शुद्ध करता है? ऑप्शन नंबर वन यकृत, ऑप्शन नंबर टू गुर्दा, ऑप्शन थर्ड फेफड़े, ऑप्शन फोर तिल्ली। और इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन यकृत। यकृत में आवश्यकता से अधिक ग्लूकोज शर्करा को ग्लाइकोजन के रूप में बदलकर स्टोर करता है। इस क्रिया को ग्लाइकोजेनेसिस क्रिया कहते हैं। और जब ग्लूकोज रक्त में ग्लूकोज की जरूरत होती है तो यही ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। टेबल शर्करा किस प्रकार की शर्करा है? Option number one fructose, option number second galactose, option number third glucose, option number fourth sucrose. इसका आंसर है option number four sucrose. Next question है, खाद्य प्रोटीन के दो सबसे समृद्ध ज्ञात स्रोत हैं।
ऑप्शन नंबर वन, मांस और अंडे। नंबर टू, दूध और सब्जियां। नंबर थ्री, सोयाबीन और मूंगफली। नंबर फोर, एक प्रकार का शैवाल व अन्य सूक्ष्म जीव। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, सोयाबीन और मूंगफली। सोयाबीन में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। इसका उत्पादन सर्वाधिक मात्रा में मध्य प्रदेश में होता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।